इल्तिजा, सबसे पहले तो यही सवाल जहन में आता है कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट का कहना है कि उन्होंने जो 370 हटाया यहाँ पर कश्मीर में, वो कश्मीरियों की खुशहाली के लिए हटाया है, उनकी बेहतरी के लिए उठाया है, तो आपको क्या लगता है कि क्या वाकई ऐसा है?
देखिए, आर्टिकल 370 और जैसे विकास, डेवलपमेंट, तरक्की की हम बात करते हैं, उसका उसके साथ कोई लेना देना नहीं है। लेकिन क्योंकि अब ये इंटरनेशनल वर्ल्ड में जस्टिफाई करना चाहते हैं, बार बार तरक्की का बोल रहे हैं, इनको अभी तक क्या रोक रहा था? और अगर आप जम्मू कश्मीर के पैरामीटर्स और जिसको डेवलपमेंट इंडाइसेस कहा जाता है, जैसे लिटरेसी, एजुकेशन, कश्मीर में गुर्बत नहीं है। हालांकि जब इस बार दो महीने पहले टूरिस्ट को निकाला गया, बहुत सारी तादाद में बिहारी वर्कर्स को निकाला गया। जो बिहार के वर्कर्स होते हैं वो कश्मीर में जाके मजदूरी करते हैं और इसलिए मजदूरी करते हैं क्योंकि उनको वहाँ बेटर पे स्केल मिलता है। तो जैसे प्रोजेक्ट करना चाहते हैं कि कश्मीरी अमन चा, नहीं चाहते, स्टोन पेल्टर्स हैं उसलिए कर रहा है, बिल्कुल गलत किया। और अगर आप कोई इतना बड़ा डिसीजन लेते भी हैं तो लोगों को हक नहीं बनता कि आप उनको, ये जमहूरियत है कि आप उनसे पूछ के उनको कंसल्ट करके डिसीजन लिया जाए।
तो हुकूमत और सरकार का ये कहना है कि जो वहाँ की मेन स्ट्रीम पार्टीज़ थी, चाहे पी डी पी हो, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, मुफ्ती और अब्दुल्ला की फैमिलीज़ ने कश्मीर को तबाह किया, उसको लूटा और उनके ये इंटरेस्ट में था कि वो कश्मीर के हालात ख़राब रहे।
जी। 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 अच्छा हुआ आपने मेरे से सवाल पूछा। मैं अब्दुल्ला के बिहाफ पे जवाब नहीं दे सकती हूँ क्योंकि बिकॉज मैं मुफ्ती फैमिली से हूँ। मेरे जो ग्रैंडफादर थे मुफ्ती साहब, उनने ये पार्टी 99 में बनाई है। उससे पहले कश्मीर में बस एक रीजनल पार्टी थी और वो एनसी थी। और मेरी मदर को ये पार्टी कोई पुश्तैनी जायदाद के नाते नहीं मिली, उनने खून पसीना एक करके ये पार्टी बनाई है और ये इसलिए बनाई कि लोगों की डिग्निटी के लड़ने के लिए। और मुफ्ती साहब का जो पहला टर्म था 2002 से लेके 5 तक, वो जम्मू कश्मीर में बहुत बेहतरीन माना जाता है वो पीरियड, बिकॉज उस टाइम पीस, स्टेबिलिटी और लोगों को लगा कि उनकी डिग्निटी उनको रिस्टोर की गई थी। तो ये जो नैरेटिव बोलते हैं पहले तो बिल्कुल गलत है और इसमें डबल स्टैंडर्ड्स भी है। आप देखिए, ये महाराष्ट्र में इलेक्शन लड़ने वाले और इनने आदित्य ठाकरे जो आई थिंक बहुत यंग है, I think he is 26 years old, उनने कभी इलेक्शन लड़ा तक नहीं है और उनको पहले से ही डेप्यूटी सीएम डिक्लेयर कर दिया गया है। पंजाब में इनके बादल्स हैं एलाइज। तो फैमिली का देखिए, जमहूरियत की स्पिरिट यही होती है कि जिस mehbooba mufti को 2014 में 75,000 के मार्जिन से लोगों ने जिताया, उसी mehbooba mufti साहिबा को इस साल हम्बल कर दिया लोगों ने एंड वो 10,000 वोटों से हार गई। हार जीत तो पॉलिटिक्स में चलती रहती है, लेकिन इसको अपने हाईजैक करना पॉलिटिकल प्रोसेस जैसे इनने किया है वो बिल्कुल गलत है।
कश्मीर में पिछले तीस साल से तकरीबन मिलिटेंसी रही है, टकराव का एक माहौल रहा है, हज़ारों लोग मारे गए, हज़ारों शहरी मारे गए, बहुत से सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मारे गए, मिलिटेंट्स मारे गए। ये जो टकराव की जो सिचुएशन रही है, हुकूमत का कहना है कि अगर वो लॉकडाउन हटा दे तो यही सिचुएशन फिर पैदा हो जाएगी और वो बेहतरी के लिए कर रही है कि लोगों को बचाया जाए।
देखिए, कश्मीर की ट्रेजेडी क्या हुई है, उर्दू में एक कहावत है, लम्हों ने खता की, सदियों ने सज़ा पाई।
सज़ा पाई।
तो सेंटर के डिसीजंस की वजह से कश्मीरी पिस रहे हैं। अगर ये अभी कह भी रहे हैं कि हालात ख़राब होंगे, हालात क्यों ख़राब होंगे? क्योंकि इनने इतनी बड़ी हरकत की है। अगर ये डेवलपमेंट का कहते हैं तो इनने बाइफरकेट क्यों किया स्टेट? ये कश्मीरीज को डिसएम्पावर करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि हम आपको मज़ा चखाएंगे और हम आपको पूरा डिसएम्पावर करके छोड़ेंगे। डेवलपमेंट और इसका कोई दूर से कनेक्शन तक नहीं है। इनकी जब मेरी मदर की इनके साथ सरकार बनी थी 2015 में, इनको कितनी बार हमने कहा कि जो कश्मीर के पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो वापस दीजिए, कश्मीर में इलेक्ट्रिसिटी का बहुत मसला रहता है, डेवलपमेंट के लिए तो इलेक्ट्रिसिटी एसेंशियल है ना, तो इनने क्यों नहीं पावर प्रोजेक्ट्स तब वापस किए?
लेकिन अगर ये खोल दें, अगर अगर आपकी बात मानी जाए, सारे इंटरनेट खोल दिया जाए, मोबाइल खोल दिया जाए, तो क्या सिचुएशन होगी फिर?
जी, देखिए, इंटरनेट तो उन, उन स्टेट्स में भी, झारखंड वगैरह में जहां ये मॉब लिंचिंग इनकरेज करते हैं, इनके अपने मिनिस्टर्स लिंचर्स को माला पहनाते हैं। तो अगर वो रीज़न है कि इंटरनेट फिर तो आप पूरी कंट्री में बंद कर दो, फिर तो कंट्री में क्राइम्स वगैरह, अगर जम्मू कश्मीर में टेररिज्म का बन गया है, टेररिज्म कहते हैं, तो बाकी कंट्री में तो लिंचिस्तान बन गई है, हम, हमारा मुल्क लिंचिस्तान बन गया है। तो ये आपका जस्टिफिकेशन बहुत गलत है। इनको पता है कि ये चाहते नहीं है कि कश्मीर से अभी एक आवाज़ भी उठे, और एक बार जब इंटरनेट आ जाएगा तो लोग एक साथ शेयर कर पाएंगे कि इन दो महीनों कैसे उनको कैद में रखा गया, कैसे कितनी तादाद में छोटे छोटे बच्चों को लिया गया है, उनको टॉर्चर किया गया है। ये नहीं चाहते कि ये सारी चीज़ें सामने आए, तो ये इस बात पे पर्दा रख रहे हैं।
अच्छा, आप कश्मीर की एक टॉप सियासतदान की, एक राजनीतिक की बेटी हैं। यहाँ इंडिया में आम परसेप्शन है कि जो वहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ रही हैं और जो अलहदगी पसंद रहे हैं, जो अलगाववादी लीडर्स रहे हैं, वो अपने बच्चों को तो उन्होंने बाहर पढ़ाया, उन्हें अच्छी तरह से ज़िंदगी दी, उनका एक बेहतर मुस्तकबिल बनाया, लेकिन जो कश्मीर के दूसरे बच्चे हैं उनको तहरीक में फंसा दिया, उनको स्टोन पथराव में लगा दिया।
जी।
ये ये परसेप्शन यहाँ पे बहुत ज़्यादा आम है।
जी जी बिल्कुल है।
क्या सोचती हैं आप?
मैं इस परसेप्शन को पूरा, ये इनकम्प्लीट परसेप्शन है। ये बात सही है कि उनने भी अपने बच्चों को बाहर भेजा है, लेकिन जो हम, मेरी जनरेशन है जो एटीज़ में पैदा और बड़ी हुई है, हम सबको बाहर निकल के अपनी तालीम हासिल करनी पड़ी, वन रीज़न और the other. तो ये कहना कि बस पॉलिटिशियंस ने, जैसे आप ट्विटर पे जाएंगे मुझे बहुत गालियां दी जाती है कि तुम क्यों अंग्रेजी में बोलती हो, कश्मीरी बच्चे, मैं उनको बताना चाहती हूँ कि कश्मीरी बच्चे जाहिल नहीं हैं। आप कश्मीरी बच्चों को देखिए, उनने अपनी ज़िंदगी में इतने डिफ़िकल्ट सिचुएशंस में कितना हासिल किया। प्रॉब्लम वही है कि आप कश्मीरियों को डीमनाइज कर रहे हो, उनको जाहिल की तरह पेंट करते हैं। कश्मीरी बिल्कुल जाहिल नहीं है, आप उनको देखिए, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, उनने कितना हासिल किया। और ये जो स्टोन पेल्टिंग वाली ये इमेज करते हैं, ये बहुत ये बहुत गलत है। आप क्या कहना चाहते हैं कि हर एक बच्चा कश्मीर में स्टोन पेल्टर है क्या?
तो ये बताइए कि जो स्थिति है, जो सूरत हाल है इस वक्त, ये आप कहाँ जाता हुआ देख रही हैं? किसी न किसी स्टेज पे तो लॉकडाउन ख़त्म होगा, कभी हालात बेहतर होंगे, क्या देख रही हैं मुस्तकबिल?
देखिए, मुझे लगता है कि इनने ये डिसीजन ले लिया और इनको लगा कि बहुत जल्द जल्द हालात ठीक हो जाएंगे, क्योंकि इनका हर एक में नी-जर्क रिएक्शन आ रहा है। इनने अज्यूम नहीं किया था कि इतना लंबा खिंच जाएगा। लेकिन ये लोग, मैं कहना चाहूँगी कि इसमें कोई इन मतलब there is no plan to this, और ये खुद शायद लिफ्ट नहीं करना चाहते। तो ऐसे सूरत हाल में तो मुझे लग नहीं रहा कि कुछ जल्दी से यहाँ हालात ठीक होने वाले, क्योंकि इनका जो नॉर्मलसी का टेम्पलेट है वो है कि ट्रैफिक बढ़ गया। ये ये नहीं देखना चाहते कि स्कूल्स बंद हैं, वहाँ जब मातम मनाने का हक जो है हमसे छीन लिया गया है। तो ये जब कहते हैं कि हम जब प्रधानमंत्री बाहर जाते हैं और कहते हैं कि कश्मीरीज को गले लगाओ और एम्ब्रेस करो, आपने तो कश्मीरी से मातम मनाने का हक छीन लिया है, आप उनको क्या गले लगा रहे हैं? आप क्या बोल रहे हैं कि आपने उनको इक्वल राइट्स दिए हैं?
वैसे ग्राउंड पर जो लोग हैं, जो आपकी नस्ल के लोग हैं, यंग लोग हैं, उनकी सोच क्या है इस वक्त?
देखिए, पिछले जो unga का सेशन हुआ, बहुत सारे लोगों का फ़ोन आया मुझे कश्मीर से और वो कह रहे हैं कि कश्मीरियों को खुशी हुई एंड ये हमारे लिए बहुत शर्म की बात है कि 72 years after we acceded to India, हमने pakistan के साथ एक्सीड नहीं किया, हमारी अपनी मुल्क ने हम पे ये लगा दिया कर्फ्यू और यूएन में हमने हमारे लिए किसने बात की? imran khan साहब ने बात की। तो कश्मीरियों को उनके उन ये अच्छा लगा कि उनने कश्मीरियों के लिए बात की है, लेकिन जो अभी यूथ है वो बहुत ज़्यादा अभी एंटी इंडिया सेंटिमेंट हो गया। और ये मैं इसलिए नहीं कह रही हूँ क्योंकि ये पॉलिटिशियंस को सूट करता है। आप खुद वहाँ जाइए, आप अपने रिपोर्टर्स भेजिए, वहाँ देखिए अभी कितना ज़्यादा anti India sentiment you know भर के आ रहा है।
तो ये जो pakistan के वज़ीर आज़म प्रधानमंत्री imran khan ने जो स्पीच दी, जो पूरी कश्मीर पे ही कंसंट्रेटेड थी, उसका क्या इम्पैक्ट हुआ होगा, वहाँ पर क्या इसका असर हुआ है?
देखिए, वहाँ पे तो लोगों को बहुत अच्छा लगा कि कोई तो हमारे लिए बात कर रहा है, और imran khan साहब की स्पीच के बाद लोग बहुत ज़्यादा तादाद में बाहर आए, सड़कों पे आए, उनने नारे वगैरह शाउट किए, because they feel कि जो जिस मुल्क के साथ हमने एक्सीड किया वो डेमोक्रेटिक नहीं रहा है, वो सेक्युलर नहीं रहा है, तो हम हमारी जो लीडरशिप ने किया क्या वो सही फैसला था? आज वो बुजुर्ग हो, वो जवान हो, हर एक बंदे के दिमाग में यही सवाल चल रहा है कि क्या हमने ठीक किया इंडिया के साथ एक्सीड करके। वो मुल्क जो अपनी डाइवर्सिटी में इतनी प्राइड लेता था, वो आज हिंदू मुस्लिम इतना यहाँ नफरत पैदा हो गई है। तो हर एक कश्मीरी के दिमाग में यही सवाल चल रहा है अभी।
सरकार ने जो मेन स्ट्रीम पार्टीज़ के जो लीडर हैं और जो अलगाववादी हैं, इनको एक ही कतार में अब खड़ा कर दिया है।
लंप कर दिया है।
कल जब वो बाहर आएंगे तो फिर क्या सिचुएशन होगी, क्या किस तरह के पॉलिटिक्स होगी उनकी?
देखिए, ये तो वही आंसर कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इनने जानबूझ के किया। जो ये कहते हैं कि हमने कश्मीरी लोगों को खुश करने के लिए डाल दिया, तो फिर कश्मीरी लोग क्या अगर प्लेबिसिट मांग रहे हैं आप दे देंगे क्या? ये उनने लोगों को खुश करने के लिए नहीं किया, ये उनने लोगों को कश्मीरियों के लिए ये दिखाने के लिए किया है कि अगर फॉर्मर चीफ मिनिस्टर को हम जेल में डाल सकते हैं तो आप अपनी लाइन में ही रहिए, ज़्यादा बात नहीं करिए। लेकिन आप जो कह रहे हैं कि इनका क्या स्ट्रैटेजी रहना चाहिए, मुझे लगता है वो एनसी हो, वो पीडीपी हो, वो कोई भी जमात हो, इनको सारे अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस भूल के एक साथ आके अब काम करना है और लोगों की डिग्निटी के लिए इनको अब लड़ना पड़ेगा। और ये बहुत this will be a long battle, ये कुछ एक दो तीन चार महीने की बात नहीं होगी।
अब तो सारे लीडर्स अभी बंद हैं, दो महीने हो गए, आ, कोई नहीं है जो कश्मीर की तरफ से बात कर सके। आप उनमें से एक हैं जो बाहर आके बातें कर रही हैं, तो क्या ये समझा जाए कि अब आप आ, भी सियासत में कदम रख चुकी हैं?
बिल्कुल नहीं, मैं आउट ऑफ मजबूरी, अगर आप देखेंगे मेरी मदर जब चीफ मिनिस्टर थी उनकी और मेरी आपको एक फ़ोटो भी नहीं मिलेगी इंटरनेट पे, मैंने कभी कोई इंटरव्यू नहीं दिया है, तो मुझे एज it is कोई इंटरेस्ट नहीं है। बहुत सारे कश्मीरियों को गुस्सा आ रहा है कि आपकी मदर डिटेन है तभी आप बात कर रहे हैं। मैं ये बहुत क्लियरली बोलना चाहती हूँ कि अगर मुझे अपनी मदर को प्रोटेक्ट करना होता तो मैंने एक लफ्ज़ भी नहीं बोला होता, क्योंकि इनकी तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से मुझे बहुत थ्रेट्स आई हैं कि आप चुप करो, अगर आपने चुप नहीं किया तो हम आपकी मदर पे पीएसए स्लैप कर देंगे, हम आपको जेल में डाल देंगे। लेकिन मैं अब डंके की चोट पे रह के बात करना चाहती हूँ, क्योंकि कश्मीरियों की आवाज़ इनने बिल्कुल स्मदर कर ली है और हमें हमारे हक चाहिए। हमें एज सब ह्यूमन ट्रीट किया जा रहा है, लेकिन नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा पॉलिटिक्स में कुछ ज्वाइन करने का। अभी हमें ऐसी बातें नहीं ट्रिविलाइज करनी चाहिए। लीडर्स स्टूडियो में थोड़ी ना बनते हैं, लीडर्स तो लोगों के बीच में रह के बनते हैं। ऐसा थोड़ी ना होता है कि आपने दो इंटरव्यू कर दिए तो आप लीडर बन गए।
तो ये बताइए कि कश्मीर का मुस्तकबिल अब आप क्या देख रही हैं?
अब मैं क्या बोलूं आपको, अभी तो बिल्कुल हमें अंधेरा ही लग रहा है, तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कश्मीरीज अब उस पॉइंट पे है कि उनको mehbooba mufti या उमर अब्दुल्ला की लीडरशिप की ज़रूरत है। मुझे लगता है कि ये लीडरलेस मूवमेंट होगा एंड लोगों को बहुत है कि you know वो जद्दोजहद करके अपने हक चाहते हैं और वो इनके लिए लड़ेंगे इन अ पीसफुल वे। लेकिन दुख इस बात का है कि जो ये गवर्नमेंट है बिल्कुल पिंजरे में कैद करके रख दिया लोगों को, उनको इतना भी हक नहीं दे रहे कि वो पीसफुली प्रोटेस्ट कर पाए।
और इंडिया के जो लोग हैं उनका जो रुझान है, जो अभी मौजूदा हालात के बारे में, उनके बारे में आपका क्या?
मुझे बहुत बुरा लगता है। देखिए, जब मैं ट्विटर पे अपनी मदर के हैंडल पे कोई भी चीज़ बोलती हूँ या मैं इंटरव्यू पे बोलती हूँ तो कहते हैं आपने कश्मीरी पंडित्स को निकाला, you know आप हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं, जो चीज़ कश्मीरी मुस्लिम्स ने, इट्स नॉट लाइक कि वायलेंस उनको अफेक्ट किया पंडित्स को और हमें नहीं किया गया। जब मेरी मदर, जब मैं बच्ची थी, नौ साल की थी, मेरी मदर सुबह जाती थी, मुझे ये तक नहीं पता था, उस वक्त मिलिटेंसी बहुत थी, मुझे ये तक नहीं पता था मेरी माँ इवनिंग में वापस मेरी वालिदा मेरे पास आएंगी। तो ये कहना कि आपने पंडित्स को निकाला है बहुत गलत है। आप पंडित्स का जो दर्द है वो आप एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। जो राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो सारी मीडिया वगैरह भी है जो बहुत प्लायबल है, वो ये सारा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं कि आपने पंडित्स के साथ किया तो अब हम आपके साथ यही करेंगे। तो वो लीडरशिप जो हिस्ट्री को ऐसे इन्वोक और डिस्टॉर्ट करती है, आप खुद समझ सकते हैं कि हमारा कंट्री किस अभी दौर से गुजर रहा है।
तो आपको क्या इंडिया बिल्कुल बदला हुआ नज़र आ रहा है?
मुझे ये मसला अब जम्मू kashmir का ही नहीं, मुझे पूरा मुल्क एक घबराहट होती है। मुझे पहली बार अब कॉन्शियस हुई हूँ कि मैं मुसलमान हूँ। मुझे इतने सालों में कभी नहीं लगा कि मैं मुसलमान हूँ। और इनके जो एक्शंस हैं, वो एनआरसी हो, वो एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 हो, वो सिटीजनशिप बिल हो, उससे जो इस कंट्री की रूह है उसको लगता है जैसे हर रोज़ चोट पहुंचाई जा रही है। और ये लोग चाहते हैं कि जो कंट्री प्लूरलिस्टिक थी, डेमोक्रेटिक थी, सेक्युलर थी, वो हिंदुत्व जो कहते हैं राइट विंग फैशिस्ट, बिल्कुल हिंदूज का राज हो जाए, हिंदू राष्ट्र हो जाए, and they want you know tyranny of the majority, जो इस कंट्री की रूह को बहुत चोट पहुंचा रहे हैं। It's like an assault on the country's soul every day is like an assault on this country's soul.